नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबी का हमारी यूट्यूब चैनल में दोस्तो, घर में साकरात्मक उर्जा बढाने में पेड़ पोदे काफी मददगार सापित होते है दोस्तो, वास्तुशास्त्रों के अनुसार घर में लगे कुछ पोदों को सुक्सम्टिती, खुशाली और सुभागे का प्रतीक माना जाता है इनी पोदों में से एक है मनी प्लांट ये एक ऐसा पोदा है जो अधिकतर घरों में लगा हुआ होता है वासु शासरों के अनुसार घर में लगा मनी प्लांट वेक्ती की तरक्की खुशाली आदी में पॉजिटिव प्रभाब डालता है लेकिन इसे लगाने से पहले कुछ नियमों को जानना बेहर ज़रूरी है मनी प्लांट को लेकर लोगों के बीच कई बाते फैली हुई है जैसी की चोरी का मनी प्लांट लगाना शुब होता है तो चलिए आज की इस वीडियो में जानेंगे वासु शासरों के अनुसार मनी प्लांट समंदित कुछ सवालों के जवाब चोरी का money plant लगाना क्या शुब होता है क्या जमीन में money plant लगाना शुब Одग गयाU मनी प्लांट लगाना शुभ। दोस्तों वास्तुशास्त्रों के अनुसार आम तोर पर जमीन में कोई भी पोदा लगाने से उसकी व्रिदी तेजी से होती है यह जमीन से उसे हर तरह का पॉश्चिंतत्व मिल जाता लेकिन मनी प्लांट को जमीन में लगाने के बज़ाए गमले में लगाना चाहिए जमीन में लगाने से नक्रात्मक उर्जा बढ़ती है जो कि घर और वैपार के लिए सही नहीं होती है किस तरह रखे मनी प्लांट की लताएं? दोस्तों कई लोगों के घर में मनी प्लांट इतना जादा बढ़ जाता है कि जमीन से भी छूने लगता है लेकिन ऐसा बिलकुल नहीं करना चाहिए बेल को जमीन से बिलकुल नहीं छूना चाहिए इसे नाकरातमक अर्जा अधिक उत्फपन होती है इसके साथी मनी प्लांट का संबंध मातालक्षमी के साथ होता है ऐसे में जमीन से छूने से मा लक्षमी का अपमान होता है इसलिए आप मनी प्लांट की लटाएं उपर करके किसी चीज़ से बान दे नमबर चार इस तरह की पतियां तुरंथ हटा दें दोस्तो वास्तु शास्त्रों के अनुसार मनी प्लांट में लगी पीली और सूखी पतियों को तुरंथ हटा देना चाहिए नमबर पांच किस दिशा में मनी प्लांट लगाएं दोस्तों वास्तु शास्त्रों के अनुसार मनी प्लांट का पोदा हमेशा दक्षिन पूर्ग दिशा में ही लगाना चाहिए क्योंकि इस दिशा में भगवान गनेश का वास होता है इसके साथ ही प्रती निदी शुक्र ग्रहे तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो उम्मीद करती हूँ मेरी ये जानकारी आपको परसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें फिर मिलूंगी एक नहीं जानकारी के साथ तब तक के लिए नमस्कार